हेलो एंड वेलकम साथियों, स्वागत है आपका target for IQ में। मैं हूं सत्येंद्र। बहुत सारे लोगों ने mains लिखा होगा और जब mains लिखते हैं क्लासरूम में या फिर एग्ज़ाम हॉल में तो बहुत सारी चीज़ें ऐसे तो लगता है कि जैसे यार याद तो हैं लेकिन लिख नहीं पा रहे हैं, ठीक है। उसके लिए सबसे बेस्ट बेस्ट रणनीति यही है कि एक एक क्वेश्चन यदि पंद्रह से बीस बार लिख लिया जाए तो बहुत आसानी से वो लिखा जाता है एग्ज़ाम में, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन लिखने से ज़्यादा ये निर्भर करता है कि टाइम कितना हमारे पास है, क्योंकि मुख्य परीक्षा में यानी mains परीक्षा में समय की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो उसी को लेकर 10 अक्टूबर से हमारा Bihar civil judge के लिए mains का पेड ग्रुप स्टार्ट हो रहा है, जिसमें बिहार जुडिशरी के सभी सब्जेक्ट को, सभी ग्रुप को, जो ग्रुप हैं, जो ऑप्शनल हैं, सारी चीज़ों को हम कवर करेंगे। तो ये सारे इंडिविजुअल ग्रुप भी हैं और कॉमन ग्रुप है। आप लोग अपने घर बैठे हमारे थ्रू आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसकी पूरी डिटेल मैं वीडियो के लास्ट तक बता रहा हूँ और उसकी पूरी पीडीएफ यानी इसकी पूरी डिटेल आप हमारे पब्लिक ग्रुप है हमारा target for IQ वहाँ पर भी देख सकते हैं। देखिएगा, ये पूरी डिटेल आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे भी मिल जाएगी। आप Bihar civil judge की बात करें तो mains batch है, ये हमारा 10 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है और इसमें हमने छः ग्रुप में डिवाइड किया है। आप चाहें तो इसे इंडिविजुअल भी कर सकते हैं या फिर पूरा कंप्लीट भी कर सकते हैं, ठीक है। जो एविडेंस और प्रोसीजर लॉ का है वो एक ग्रुप होगा, ग्रुप फर्स्ट, ग्रुप सेकंड है Constitution और एडी लॉ का, Family Law का, प्रो, Property Law और Contract और Tort का और Commercial Law का, ठीक है। तो इस तरह से छः ग्रुप हैं, आप चाहें तो सारे कर सकते हैं। इसमें एविडेंस और प्रोसीजर लॉ जो ये ग्रुप नंबर फर्स्ट है ये सभी को कॉमन है और बाकी ग्रुप निर्भर करते हैं किस स्टूडेंट ने कौन सा एग्जाम में चूज़ किया है, बिकॉज वहाँ पर फाइव ऑप्शनल होते हैं, उन फाइव में से तीन जो हैं वो थ्री जो हैं चूज़ करने पड़ते हैं, ठीक है। तो इन सभी के लिए हमारे पेड कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं mains पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसके हम बता देते हैं कि इसकी स्पेसिफिक क्या विशेषताएं हैं। नंबर एक तो इसमें हम लोग आपको बताएं कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि दोनों लैंग्वेज में होगा, हैंड रिटन फॉर्मेट में होगा और क्वेश्चन और आंसर के फॉर्मेट में होगा। देखिएगा, क्वेश्चन और आंसर के फॉर्मेट के साथ साथ इसमें जो भी क्वेश्चंस हम आप लोगों को देंगे वो ऑडियो लेक्चर के साथ होगा, यानी उसका ऑडियो एक्सप्लेनेशन भी आप लोगों को मिलेगा। ये सारा कंटेंट हमारे टेलीग्राम पर मिलेगा जो प्राइवेट ग्रुप होंगे उसी के अंदर, ठीक है। और इसको रन करेंगे प्रतिभा चौहान मैम, ठीक है। ये आप लोगों को मैं बता दूं, आप लोग उन्हें जानते भी होंगे अच्छे तरीके से। दोनों लैंग्वेज में होगा, पूरी तरीके से वो guided करेंगे how to right, मतलब कैसे क्वेश्चंस को लिखना है आपको। सबसे बड़ा इसकी एक अच्छी बात यह है कि क्वेश्चन और आंसर फॉर्मेट में ही कंटेंट आपको मिलेगा, तो ये आपको एक्स्ट्रा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे लिखा जाएगा, वो मैम आपको पूरी तरीके से यहाँ पर हमारे टीचर समझाएंगे कि कैसे लिखना है, आप उनसे डिस्कस भी कर सकते हैं, ठीक है।
इसके साथ साथ Saturday और Sunday को आप अपना क्वेश्चंस लिख के भी मैडम को चेक करा सकते हैं। हमारी टीम से ये क्वेश्चंस भी आपको चेक करा सकते हैं। एक पर्टिकुलर ग्रुप में आपको नंबर दे दिया जाएगा, उस नंबर पर आपको फ़ोटो क्लिक करके सेंड करना होगा। केवल Saturday और Sunday को आप अपने सारे क्वेश्चंस चेक करके कर सकते हैं। वैसे आप अपनी प्रॉब्लम्स पर डे एक पर्टिकुलर टाइम पर आप टीचर से भी डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। सारे क्वेश्चंस जो होंगे वो रिलेवेंट होंगे, मोस्ट एक्सपेक्टेड होंगे और बिहार जुडिशरी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही सारे होंगे। और टीचर्स के साथ साथ डिस्कस करेंगे। कंटेंट हमारा इस तरह से होगा जो हैंड रिटन फॉर्म में होगा और यही आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होगा, मतलब अदर कंटेंट की आप लोगों को कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके बाद सारे क्वेश्चन हैंड रिटन फॉर्म में होंगे और ये जो ग्रुप जो रन करेगा ये बिहार mains तक ही हमारा फुल्ली guided batch होगा और ये रन करेगा mains के एग्ज़ाम तक, ठीक है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट इसके बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है। अब इसकी ज्वाइन प्रोसेस क्या है, ये सब चीज़ें, फ़ीस वगैरह क्या है, तो इसकी पूरी डिटेल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और पब्लिक ग्रुप है हमारा टेलीग्राम ग्रुप, उस पर भी आप लोगों को सारी डिटेल मिल जाएगी। ये देखिएगा, ये हमारा पब्लिक चैनल है target for IQ, यहाँ पर मैं पूरी डिटेल डाल दे रहा हूँ और इसके डेमो क्वेश्चंस भी आप लोगों को यहीं चैनल पर मिल जाएंगे, ये आप लोग याद रखेंगे। छः अक्टूबर को वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, तो छः अक्टूबर की डेट में जाकर आप target for IQ में देख लेंगे तो यहाँ पर इसके डेमो क्वेश्चंस भी आप लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है। ज्वाइन करने के लिए आप लोगों को WhatsApp नंबर है seven five double zero double one zero three one four पर WhatsApp या कॉल करके क्वेरी ले सकते हैं और इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। फिर से एक बार नंबर रिपीट कर दूं, पिछहत्तर डबल जीरो ग्यारह जीरो तीन सौ चौदह पर WhatsApp या कॉल करके आप क्वेरी ले सकते हैं। इसकी पूरी डिटेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम ग्रुप पर सभी में है, आप लोगों को मिल जाएगी। फटाफट से इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी कोई क्वेरी है तो आप कॉल करके भी पूछ सकते हैं। Thank you.